नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज मैं फिर से एक छोटी सी moral story लेके आई हूँ जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए अपनी स्टोरी का टाइटल जानते हैं और स्टोरी का पिक्चर देख के आपको पता ही चल गया होगा कि किसके बारे में स्टोरी है। तो स्टोरी का टाइटल है द थर्स्टी स्क्वेरल। द जब किसी चीज़ को स्पेशल बनाया जाता है, मीन्स किसी चीज़ को महत्व दिया जाता है या किसी चीज़ के बारे में बात की जाती है तो द का यूज़ होता है। थर्स्टी मीन्स होता है प्यासा, मीन्स जिसको प्यास लगी हो, जिसको पानी पीने की इच्छा हो उसे थर्स्टी कहते हैं। और स्क्वायरल मीन्स होती है गिलहरी, जो पेड़ों पर फुदक फुदक के चलती है, मीन्स स्क्वायरल, और वो देखने में बहुत ही अच्छी लगती है, प्यारी लगती है, क्यूट लगती है। तो ये स्टोरी स्क्वायरल के ऊपर है, गिलहरी के ऊपर है, एक प्यासी गिलहरी के ऊपर है। तो चलिए अब स्टोरी रीड करते हैं। वंस एक बार, वंस मीन्स एक बार, ड्यूरिंग, ड्यूरिंग मतलब होता है एक दौरान, समय बताना। ड्यूरिंग मीन्स एक पीरियड, एक अवधि, मीन्स दौरान, समर, ड्यूरिंग समर मतलब गर्मी के समय, एक बार गर्मी के समय, गर्मी के दौरान, समर मीन्स गर्मी, जब ग्रीष्म ऋतु रहती है मीन्स उसमें बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो उस समय की बात है। गर्मी के समय द सन, सन मीन्स सूर्य, सूरज जो उजाला देता है हमें, द सन गॉड, गॉड भगवान, सूर्य देवता, सूरज भगवान, बिकेम, बिकेम मीन्स हो गए, बन गए, वेरी बहुत ज़्यादा, अनॉयड, अनॉयड मतलब होता है नाराज़ होना, परेशान होना, विथ, विथ मतलब साथ में, से, द ह्यूमंस, ह्यूमंस मतलब इंसानों से, मानव जाति से, फॉर लिए, वेस्टिंग, वेस्टिंग मतलब होता है बर्बाद करना, वाटर पानी बर्बाद करना। और ये एक कहानी बताई जा रही है, इसमें कहा जा रहा है कि गर्मी के समय सूर्य देवता जो सूरज भगवान हैं बहुत ही नाराज़ हो गए हैं इंसानों से। और किस लिए वे नाराज़ हुए? फॉर वेस्टिंग वाटर, वेस्टिंग मतलब बर्बाद, बर्बाद जो इंसान पानी बर्बाद करते हैं, इस वजह से सूर्य देवता बहुत ही नाराज़ हो गए हैं। अनॉयड मतलब होता है नाराज़ होना, परेशान होना। ही मीन्स सूर्य देवता, सूरज भगवान, डिसाइडेड, डिसाइडेड मतलब तय किए, टू पनिश, पनिश मतलब होता है दंडित करना, मीन्स उन्हें मतलब उस चीज़ का दंड देना, टू पनिश देम इंसानों को, मानव जाति को, बैडली बुरी तरह से, मतलब उन्होंने सूरज भगवान ने सोचा कि क्यों नहीं इन्हें बहुत ही बुरी तरह से दंडित किया जाए, मीन्स जो ये गलती कर रहे हैं उसकी उन्हें सज़ा दी जाए। बैडली मतलब होता है बुरी तरह से, बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा तरह, मतलब ख़राब तरीके से। The angrier, angrier मतलब होता है क्रोधित होना, गुस्सा होना। ही ग्रू, ग्रू मतलब होता है अधिक बढ़ना, और the angrier he grew, वह ग्रू मतलब बढ़ना, अधिक होना, मतलब वह जितना ही गुस्सा होते गए, मीन्स बहुत ज़्यादा गुस्सा होते गए। The hotter the weather became, hotter मतलब बहुत ज़्यादा गर्म होना, अधिक गर्म होना। The weather मौसम, बिकेम हो गया। और जब सूर्य देवता जितना ही गुस्सा हो रहे थे उतना ही वातावरण जो था, वहाँ का मौसम था, गर्मी का जो मौसम था उतना ही गर्म होता गया, क्योंकि वो इंसानों से क्रोधित थे, क्योंकि इंसान जो थे पानी वेस्ट कर रहे थे और इस वजह से सूर्य देवता बहुत ही ज़्यादा क्रोधित हो गए, गुस्से में आ गए और जिससे जितना ही वो गुस्सा हो रहे थे मौसम उतना ही गर्म होता है। और सभी को पता होता है जब हम गुस्सा होते हैं या किसी चीज़ से नाराज़ होते हैं तो उस तरह से हमारा जो बॉडी का टेम्परेचर भी गर्म हो जाता है। मीन्स जब हम ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं तो हम गुस्से में लाल हो जाते हैं और इस तरह से हमारा जो बॉडी टेम्परेचर है वो मीन्स बढ़ जाता है। इसी प्रकार जो सूर्य देवता थे वो एकदम गुस्सा हो गए कि इतना गुस्सा हो रहे थे कि मौसम में जो जो गर्माहट थी और भी बढ़ती जा रही थी, क्योंकि सूर्य देवता तो प्रकाश प्रदान करते हैं और जितना ही प्रकाश बढ़ता गया उतने ही मौसम गर्म होता गया। The heat was becoming difficult to bear. Heat means होता है गर्मी, ऊर्जा। जो हीट थी, जो गर्मी थी, वाज बिकमिंग, बिकमिंग मीन्स हो रही थी, डिफ़िकल्ट कठिन हो रही थी, टू बियर, बियर मीन्स होता है सहन, मतलब इतनी गर्मी बढ़ गई थी कि सहन नहीं हो पा रही थी। एंड और वाटर जो पानी था, वॉज था, ड्राइंग अप, ड्राइंग अप मतलब सूख रहा था, ड्राई में I N G लगा रहा, लगा हुआ है तो मीन्स सूख रहा था। एवरीवेयर हर जगह का, और जब गर्मी बढ़ गई तो हर जगह का जो पानी था सूख रहा था, मीन्स ख़त्म हो रहा था। जब आप लोगों को पता ही होगा जब गर्म सूर्य मतलब इतना सूर्य की रोशनी होती, इतनी गर्म गर्मी होती है जब मौसम में, तो जो नदी नाले हैं सब जगह के क्या हो जाते हैं, सूख जाते हैं। तो उसी तरह जब सूर्य देवता गुस्सा हो रहे थे तो सब जगह का पानी क्या सूख रहा था। ऑन, ऑन मतलब पर, an oak tree, on an oak tree means oak के पेड़ पर, ओक एक पेड़ का नाम है, ओक के पेड़ पर लिव्ड, लिव्ड मतलब रहती थी, अ स्क्वायरल एक स्क्वायरल रहती थी, एक गिलहरी रहती थी। एवरी डे प्रत्येक दिन, एवरी डे प्रत्येक दिन, यहाँ पे ही, ही गिलहरी के लिए है, मीन्स गिलहरी को ही के रूप में, आदमी के रूप में यूज़ किया गया है, मीन्स मैस्कुलिन जेंडर के रूप में यूज़ किया गया है। तो he went down, went down means नीचे उतरती थी, to the nearby, nearby मतलब पास के, लेक, लेक मतलब झील, और वो जो गिलहरी थी जो ओक के पेड़ पे रहती थी वो नीचे उतर के पास के ही झील, झील के पास जाती थी। टू ड्रिंक, ड्रिंक मतलब पीने के लिए, वाटर पानी पीने के लिए जाती थी। एक में एक ओक के पेड़ पर एक गिलहरी रहता था जो नीचे उतर के ही पास के ही झील में पानी पीने जाया करता था। बट लेकिन for the past few days, for लिए द पास्ट, पास्ट, पास्ट मतलब पिछले, फ्यू, फ्यू मीन्स कुछ, डेज दिनों, मतलब पिछले कुछ दिनों से जो गिलहरी थी पिछले कुछ दिनों से, for the past few days मतलब पिछले कुछ दिनों से, he was not able, he वह वॉज थी था, नॉट नहीं, एबल, एबल मतलब सक्षम, योग्य, टू फाइंड, फाइंड मतलब पाना, एनी वाटर मीन्स थोड़ा सा भी पानी नहीं, टू ड्रिंक पीने के लिए। और पिछले कुछ दिनों से जो गिलहरी थी उसे थोड़ा सा भी पानी पीने के लिए नहीं मिल रहा था। दस इस प्रकार ही वेंट आउट, वह बाहर गई, इन सर्च, सर्च मतलब खो, इन मतलब में, सर्च मतलब खोज में, खोज में, of water, search of water मतलब पानी की तलाश में, सर्च ऑफ मतलब तलाश में, वाटर पानी की तलाश में वो बाहर गई। ही लुक्ड एवरीवेयर, जो गिलहरी था, लुक्ड, लुक्ड मतलब मुझे हमेशा गिलहरी, गिलहरी थी मतलब फेमिनिन जेंडर के रूप में ही मेरे मुंह में हमेशा आ जा रहा है, तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पे ही का समझ गए, मीन्स ही मतलब था के रूप में यूज़ किया गया है, मतलब कि मैस्कुलिन जेंडर के रूप में यहाँ पे यूज़ किया गया है। तो ही लुक्ड, जो गिलहरी था, लुक्ड देखा, एवरीवेयर हर जगह, बट लेकिन, कुड नॉट फाइंड नहीं पा सका, एनी मतलब थोड़ा सा भी पानी नहीं वो पा सकी, जो गिलहरी गिलहरी था वो पानी थोड़ा सा भी वो नहीं पा सका। मीन्स जो सूर्य देवता थे इतने गुस्सा हो गए थे कि उनके गुस्से के वजह से सब जगह नदी नाले झील सभी सूख गए थे और बेचारी जो गिलहरी थी उसको भुगतना पड़ रहा था। मीन्स वो इतनी प्यासी थी कि वह हर जगह पानी की तलाश कर रही थी पर पानी उसे नहीं मिल रहा था। ही फेल्ट, जो गिलहरी था, सोचा, फेल्ट मतलब सोचा, दैट कि he would die, would, he would die वो मर जाएगा, डाई मीन्स मर जाएगा, ऑफ थर्स्ट, ऑफ का थर्स्ट, थर्स्ट मतलब प्यास, और वो सोचा कि अगर उसे पानी नहीं मिला तो वो प्यास से मर जाएगा। ए जैसा कि हिज लास्ट अटेम्प्ट, He prayed to the rain god for some mercy as as his last, जैसा कि his last अंतिम अटेम्प्ट, अटेम्प्ट मतलब होता है प्रयास, मतलब पानी सब जगह ढू, जो गिलहरी था पानी सब जगह ढूंढा पर उसे पानी बिल्कुल भी नहीं मिला। लास्टली, फाइनली, आखिरकार वो लास्ट में एक मतलब प्रयास किया कि क्यों ना वो भगवान से प्रार्थना करे। ही प्रेड, प्रेड मतलब प्रार्थना किया, टू द रेन गॉड बारिश के देवता से, फॉर लिए, सम कुछ, मर्सी कुछ दया के लिए। और जो गिलहरी था उसने जो बारिश के देवता थे, देवता थे उनसे प्रार्थना की कि कुछ वो दया दिखलाएं, मतलब कि जो उसकी प्यास बुझाएं, मतलब उस पर दया करेंगे, पा, पानी बरसाएंगे तभी तो उस गिलहरी, गिलहरी का प्यास बुझेगा। तो उसने भगवान से प्रार्थना की। द रेन गॉड जो बारिश के देवता थे, फेल्ट, फेल्ट मतलब महसूस किए, पिटी, पिटी मतलब होता है दया, फॉर हिम गिलहरी के लिए। और जो बारिश के देवता थे उनको गिलहरी पे दया आ गई। एंड शावर्ड, शावर्ड मतलब होता है बौछार करना, मीन्स पानी, आ, पानी की बूंदें गिराना, शावर डाउन रेन्स, और वो बारिश की बौछार कर दिए, मतलब उस गिलहरी, गिलहरी की प्रार्थना से जो बारिश के देवता थे उनको दया आ गई और उन्होंने बारिश की बौछार कर दी, पानी की धारा बहा दी। एंड और दस इस प्रकार, ड्यू टू मीन्स होता है कारण से, द थर्स्टी स्क्वायरल प्यासी, प्यासे गिलहरी के, गिलहरी के कारण, द होल, होल मतलब संपूर्ण, पूरा, फॉरेस्ट जो जंगल था, रिसीव्ड प्राप्त किया, अ लॉन्ग एक लंबी, एंड और कूल ठंडी रेन शावर जो बारिश की, बारिश की बौछार और जो, जो मतलब कि जो गिलहरी थी उसकी प्रार्थना से खुश होकर जो बारिश के देवता थे उन्होंने पूरे जंगल में एक लंबी और ठंडी बारिश की बौछार कराई, मतलब शावर कराया, मतलब पूरे जंगल को पानी प्राप्त हुआ। सो ये स्टोरी हमें ये सीख देती है कि जब कोई चीज़ हमारे पास नहीं रहती है तभी उसका महत्व पता चलता है। तो जैसे कि कभी-कभी होता है कि कई-कई शहरों में कुछ लोगों को पानी की सुलभता मीन्स पानी जो है बहुत ही आसानी से मिल जाता है, उनके घरों में आता है और चौबीसों घंटे आता है। इस वजह से कभी-कभी कुछ लोग पानी को वेस्ट भी कर देते हैं, मीन्स नहाते हुए, ब्रश करते हुए और, और भी कई तरीके से। और कहीं-कहीं कुछ लोगों को पानी के लिए लंबी लंबी लाइनें लगानी पड़ती हैं और उसमें भी ठीक से उन्हें पानी मिल नहीं पाता है। तो और इसी वजह से अगर हम कहीं, अगर हमें पानी आसानी से मिल भी रहा है, पानी हमारे घर में चौबीसों घंटे आता है तो इसका मतलब ये नहीं कि हमें पानी का वेस्ट करना चाहिए। हम मीन्स पानी सेव करके रखना चाहिए, क्योंकि पानी का स्रोत तो एक ही जगह से है, सभी को एक ही जगह से पानी मिलता है। तो पानी कभी भी हमें वेस्ट नहीं करना चाहिए, पानी को बचा के रखना चाहिए, क्योंकि पानी बचाएँगे तो आ, जो आने वाला जीवन है, जो मीन्स आगे हमें भी वो वो मतलब फ़ायदा करेगा। कभी कभी अगर हम पानी वेस्ट करेंगे तो पा, हो सकता है कि हमारी पानी की टंकी ख़त्म हो जाए और हमें कभी जब ज़रूरत हो उस समय पानी का तो हमें पानी न मिले तो तब पता चलता है कि पानी कितना पानी पानी वेस्ट करना कितना ख़राब हैबिट है। तो पानी हमें कभी भी वेस्ट नहीं करना चाहिए। और ये कहानी हमें यही शिक्षा देती है कि पानी भी हम, पानी कभी हमें वेस्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि पानी जब नहीं मिलेगा तभी पता चलता है कि पानी का जीवन में कितना इम्पोर्टेंस है। तो आप सभी लोगों को ये लाइन पता ही होगा कि जल ही जीवन है, तो जल को हमें सेव करना चाहिए। सो आज की स्टोरी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड सपोर्ट करिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.